नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, अगर आप भी भीषण गर्मी से परेशान हो चुके हैं और मानसून का इंतजार कर रहे हैं, बारिश का इंतजार कर रहे हैं, तो आप सब लोगों के लिए खुशखबरी है। दरअसल दोस्तों, IMD ने मानसून को लेकर बड़ा अपडेट दे दिया है, लेकिन उससे पहले हम जानेंगे कि Rajasthan में भीषण गर्मी के हालात कैसे पहुंच गए हैं, ऐसी कौन सी जगह है जहां पर पचास डिग्री के आसपास तापमान पहुंच चुका है। इसके बाद में हम जानेंगे कि आपके राज्य में कब मानसून की बारिश होगी और फिलहाल मानसून कहां पर अटका हुआ है। दरअसल दोस्तों, Rajasthan में पड़ रही झुलसा देने वाली भीषण गर्मी से जो है एक तरफ लोगों का हाल बेहाल है, वहीं लू के तेज थपेड़ों ने आम जनजीवन अस्त व्यस्त कर रखा है। Rajasthan के जयपुर में 45 डिग्री तापमान रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा श्री गंगानगर में 44.8 डिग्री, बीकानेर में 47 डिग्री, जैसलमेर में 46 डिग्री, जोधपुर में 42 डिग्री तापमान रिकॉर्ड किया गया है। वहीं दोस्तों, देश के और भी कई सारे ऐसे हिस्से हैं जहां पर हीट वेव का अलर्ट जारी किया गया है। कई इलाकों में तापमान 45 डिग्री से ऊपर पहुंच गया है। भीषण गर्मी के चलते लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो रहा है। ऐसे में लोग अब बारिश की फुहारों का इंतजार कर रहे हैं। इस भीषण गर्मी के बीच दक्षिण पश्चिम मानसून को लेकर एक राहत देने वाली खबर सामने आई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले तीन चार दिनों में मानसून Kerala और पूर्वोत्तर राज्यों में पहुंचने वाला है, जिससे देश भर में भीषण गर्मी और लू की तपिश से बेहाल लोगों को राहत मिलने की उम्मीद है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग IMD ने मंगलवार को कहा कि पूर्वी बांग्लादेश से अब चक्रवात रेमल पूर्व उत्तर पूर्व की ओर बढ़ गया है। शक्तिशाली तूफान मंगलवार शाम तक पूर्वी असम और आसपास के क्षेत्र में चिन्हित निम्न दबाव क्षेत्र में कमजोर हो जाएगा। दक्षिण पश्चिम मानसून बंगाल और बांग्लादेश से गुजरने के बाद अगले सात दिनों तक पूर्वोत्तर राज्य में तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने और गरज के साथ हल्की से मध्यम वर्षा होने के भी इसकी वजह से आसार हैं। वहीं दोस्तों, मौसम विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि पूर्वी असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर में अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश और कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने का भी अनुमान है। दोस्तों, चक्रवाती तूफान रेमल बांग्लादेश से टकराने के बाद काफी कमजोर हो गया है, लेकिन इसके प्रभाव से क्षेत्र में बारिश हो रही है। पिछले 24 घंटों में बांग्लादेश, पश्चिम बंगाल और पूर्वोत्तर भारत के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश के साथ कुछ स्थानों पर बहुत भारी बारिश हुई। दोस्तों, अच्छी खबर यह है कि कुछ जगहों पर बारिश अगले 24 से 48 घंटों तक जारी रहने की संभावना है। हालांकि रेमल ज्यादा कमजोर होकर कम दबाव वाले क्षेत्र में तब्दील हो सकता है, लेकिन बंगाल की खाड़ी से आने वाली नम हवाएं पूर्वोत्तर में नमी लाना जारी रखेगी, जिसके कारण पूर्वी बांग्लादेश सहित कुछ क्षेत्रों में मध्यम से भारी बारिश और तूफान आने की उम्मीद है। वहीं दोस्तों, स्काईमेट वेदर ने कहा है कि अगले पांच दिनों के दौरान Kerala में मानसून की शुरुआत के लिए परिस्थितियां अब अनुकूल बन गई है। बात करें पिछले 24 घंटों की, तो दोस्तों देश में पिछले 24 घंटों के दौरान गंगीय पश्चिम बंगाल, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, लक्षद्वीप और Kerala में मध्यम से भारी बारिश हुई। पूर्वोत्तर राज्य अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और सिक्किम में हल्की से मध्यम बारिश हुई। ओडिशा, पूर्वी बिहार, विदर्भ और तटीय कर्नाटक में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई। दक्षिण पश्चिमी हवाएं शुरू होने से Rajasthan, गुजरात के कुछ हिस्सों और पश्चिमी मध्य प्रदेश में तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट देखी गई है। इसके अलावा Rajasthan के अधिकांश हिस्सों, पंजाब, हरियाणा और दिल्ली के कई हिस्सों, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों और उत्तर प्रदेश के एक दो स्थानों पर लू से गंभीर लू की स्थिति उत्पन्न हुई है।
वहीं दोस्तों बात करें आने वाले 24 घंटों में देश में कैसा रहेगा मौसम, तो दोस्तों अगले 24 घंटों के दौरान यानी कि 28, 29, 30 मई को पूर्वोत्तर भारत, लक्षद्वीप, Kerala और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में मध्यम से भारी बारिश की संभावना है। तटीय कर्नाटक और उत्तर पूर्वी बिहार में हल्की से मध्यम बारिश है। तमिलनाडु, कोंकण और गोवा, दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक में हल्की बारिश की संभावना है। उनतीस और तीस मई को पश्चिमी हिमालय में छिटपुट हल्की बारिश की संभावना है। Rajasthan के कई हिस्सों, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली के कुछ हिस्सों, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों और उत्तर प्रदेश में एक दो स्थानों पर लू से लेकर गंभीर लू की स्थिति हो सकती है। वैसे दोस्तों कमेंट करके बताइए आप देश के कौन से हिस्से में रहते हैं, आपके जिले में तापमान कितना चल रहा है। साथ ही दोस्तों मौसम से जुड़ी तमाम जानकारियों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।